Namskar mitro, matarani ki jai ho। माता रानी सबको खुशहाल रखे, आप सबका जीवन हंसी खुशी व्यतीत हो, इसी मनोकामना के साथ आज मैं आपको बताऊंगा कि किसी के कपड़े से अपन कैसे वशीकरण करते हैं। मान लीजिए किसी का कपड़ा अपन ने ले लिया, चाहे वो रुमाल हो, जुराब हो, पैंट हो, शर्ट हो, साड़ी हो और दुपट्टा हो, किसी भी प्रकार का कपड़ा हो सामने वाले का, अपने पास में अगर वो है तो अपन उसका आसानी से वशीकरण कर रहे हैं। जैसा कि मैं इस प्रयोग में आपको दिखा रहा हूँ, एक रुमाल पड़ा है, इसको मैं कपड़े के तौर पे यूज में लूंगा कि जैसे ये आपके पास किसी भी प्रकार का कपड़ा है तो रुमाल मैं आपको इसमें करके बताऊंगा रुमाल से। और एक नींबू आपको लेना है, एक पेन लेना है और एक ये तीन मंत्र इसमें बहुत काम आएंगे, इनको नोट कर लीजिए। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै नमः, ये 108 पर बोलना पड़ेगा। हे तंत्र देवी सर्व मनोकामना पूर्ण करिष्ये, एवं लड़का या लड़की जिसका भी आप कर रहे हो उसका आपको और नाम लेना पड़ेगा। यहाँ पे शरीर एवं आत्मा मम वशम कुरु कुरु स्वाहा नमो नमः, ये 21 बार बोलना पड़ेगा। ओम क्लीं काम देवाय नमः, ये 108 बार बोलना पड़ेगा। अब ये कब बोलना है वो मैं आपको बताऊंगा। एक पेन ले लीजिए और एक छोटा पात्र ले लीजिए और ये बहुत आसान उपाय है, आप इसको बहुत आसानी से कर सकते हो। अब मेरे पास जैसे मैंने पिछले वीडियो बनाया मेरा, उसमें फोटो से वशीकरण बताया था, तो उसमें मेरे को बहुत कॉल आई कि पंडित जी कब करना है, कब करना है। तो ये किसी भी समय आप कर सकते हो, किसी भी समय, किसी भी दिन, बस इसमें राहु काल आप निकाल देना। अब आप पूछोगे पंडित जी राहु काल है वो कैसे पता करें, तो आप जिस दिन ये कर रहे हो उस दिन की तारीख डाल के गूगल पे आप सर्च कर लीजिए कि राहु काल कितने समय से कितने समय तक है, वो आपको गूगल से पता चल जाएगा कि राहु काल कब से कब तक है, वो समय आप निकाल देना। और आप किसी भी दिन कर सकते हो और जमीन से ऊंच-, ऊंचे बैठ के करना। जैसे मैंने कपड़ा बिछा रखा है नीचे, कपड़ा बिछा लेना और जमीन से ऊपर किसी भी आसन पे बैठ सकते हो आप, ठीक है। और किसी भी समय कर सकते हो, राहु काल निकाल देना और ये जो चीजें मैंने बताई है वो चीज आप ले लेना। अब मैं आपको बताता हूँ ये उपाय किस प्रकार करना है, ठीक है। तो मित्रों अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये किस प्रकार से करना है। सबसे पहले आपको नींबू लेना है और अपन सपोज करिए कि एक कविता नाम की लड़की है, वो सुभाष का वशीकरण कर रही है, तो वो लड़की क्या लिखेगी, सुभाष संग कविता। एक बार देख लीजिए ध्यान से, सुभाष संग कविता और ऊपर की ओर एक स्वस्तिक का निर्माण कर लेना है। ये आपको एक मार्कर से करना है क्योंकि पेन वगैरह वो चलेगा नहीं इस पे, मार्कर आप ले लेना और उससे आप कर सकते हो। फिर उसके बाद अपने को इनको अभिमंत्रित करनी है। ये दोनों चीजें अभी एकदम नॉर्मल है, ये नॉर्मल उसका यूज किया हुआ कपड़ा है, ये नॉर्मल नींबू है, अभी इनके अंदर कोई तंत्र विद्या जैसी कोई चीज नहीं है, तो अभी अपन उनको अभिमंत्रित करेंगे। तो सबसे पहले इसको इस कपड़े में डाल के और ठीक है। तो मित्रों अब अपन ने इसको राइट हैंड में पकड़ लिया, इसको सीधे हाथ में पकड़ना, जिससे अपन खाना वगैरह खाते हैं उस हाथ में इसको पकड़ लेना। अब अपने को क्या इनको अभिमंत्रित करना है, तो सबसे पहले अपन मंत्र बोलेंगे ये ओम एम रीम क्लीम चामुंडाई विच्चई नमः, ये अपन पहला मंत्र बोलेंगे। ये मंत्र अपन क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो तंत्र विद्या की देवी है वो काली मैया है, उनको अगर अपन स्मरण नहीं करेंगे तब तक कोई काम अपना पूरा नहीं होगा। तो ये अपन मंत्र बोलेंगे 108 बार इसी हाथ में पकड़ के। फिर अपन बोलेंगे हे तंत्र देवी सर्व मनोकामना पूर्ण करिष्ये तथा लड़का या लड़की का नाम। तो यहाँ पे कविता नाम की लड़की वशीकरण कर रही है तो वो क्या बोलेगी? सुभाष। हे तंत्र देवी सर्व मनोकामना पूर्ण करिष्ये तथा सुभाष शरीर एवं आत्मा मम वशम कुरु कुरु स्वाहा नमो नमः। ये आपको इसी हाथ में लेके 21 बार बोलना है। फिर उसके बाद में ओम क्लीम काम देवाय नमः, ये मंत्र बोलना है आकर्षण के लिए। ये अपन इससे नींबू अभिमंत्रित कर रहे हैं, ठीक है। ये 108 बार बोलना है। ये मंत्र बोलने के बाद में और एक कपड़ा बिछा लेना, जैसे मैंने ये सफेद कलर का कपड़ा बिछा रखा है, ये अभिमंत्रित होने के बाद में नीचे नहीं रखने हैं बिल्कुल भी। ये अपन ने इनको यहाँ पे रख लिया और अब ये कपड़ा भी अभिमंत्रित है, इसको एक बार साइड में रख दीजिए, और ये नींबू भी अभिमंत्रित है। अभी अपन क्या करेंगे, जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया था मेरे, उस प्रकार से अब इस नींबू को अपन ने इसे कामदेव के मंत्र से अभिमंत्रित किया है, यानी इसको अपने को ग्रहण करना है। इससे वो आकर्षण आएगा जो अपने को सामने वाले को वशीकरण करने के लिए चाहिए। तो इसको आप काट लीजिए और इसका जितना भी रस है वो किसी पात्र में निकाल लीजिए। ये अपन ने इसका रस है वो पात्र में निकाल लिया और इसे आप ग्रहण कर लीजिए। ये जितना रस हो सके उतना निकाल लीजिए। अब ये रस अपन ने निकाल लिया, इसको ग्रहण कर जाइए, क्योंकि ये इससे वो आकर्षण आएगा जो सामने वाले को आकर्षित करेगा। कामदेव का मंत्र अपन ने इसीलिए बोला है। और ये जो नींबू के छिलके रहे हैं, ये अभिमंत्रित नींबू, इसको अपन ऐसे ही नहीं फेंक सकते, इसको पीपल के नीचे डाल के आना, आप पीपल के नीचे डाल के आना और बिना मुड़े घर के घर पे आ जाना। ये यहाँ पे दोनों का काम खत्म हो गया। अब इस कपड़े का क्या करें, ये कपड़ा उसका है तो इससे अपना हाथ मुंह पूंछ लीजिए, क्योंकि इसमें आपकी गंध होनी बहुत जरूरी है। हाथ मुंह धो के आइए, इससे हाथ मुंह अच्छी तरीके से पूछिए और उसको वहीं पे रख दीजिए जहां से लिया था, यानी सामने वाले का कपड़ा है उसकी बैग में जहां पे से आपने लिया था वहां पे उसको वापस रख दीजिए। जैसे ही सामने वाला इसको यूज करेगा पूरी तरीके से आप पे सम्मोहित हो जाएगा और आपका वशीकरण है वो पूरा हो जाएगा। यूज करते ही ये अभिमंत्रित कपड़ा है, सामने वाला आपके मतलब जैसे अपन ने बोला शरीर और आत्मा वश में हो जाएगा उसका, और वो पूरी तरीके से आपसे प्यार करने लगेगा। तो मित्रों ये छोटा सा उपाय है, आम उपाय है तंत्र विद्या का, ये आपको करना है और जैसे ही अपन इसे करेंगे अपना काम हो जाएगा। तो मित्रों ये मैंने आपको बताया है कि कपड़ा अगर आपके पास है तो आप उसका किस प्रकार से वशीकरण कर सकते हो, और अगर किसी भी सिचुएशन में आपके पास कपड़ा नहीं है या फिर सामने वाला खुद मौजूद नहीं है या फिर उसकी फ़ोटो वगैरह आपके पास नहीं है, आपसे बहुत दूर रहता है, घर वालों को मनाना है, किसी भी प्रकार का अगर आपको वशीकरण करना हो तो ये मेरे नंबर हैं, व्हाट्सअप नंबर भी इसी पे है, double eight nine zero two three double seven double two, और कॉल भी आप मेरे को करके कभी भी सलाह ले सकते हो या कभी भी वशीकरण का काम है वो करवा सकते हो। पर मित्रों, मैंने ये आपको उपाय बताया, बहुत सरल उपाय है, इससे आप कर सकते हो आराम से, 10-15 मिनट का ये काम है, आप इसको आराम से कर सकते हो। पर किसी भी गलत यूज़ के लिए इसका फ़ायदा मत लेना, गलत यूज़ के लिए वशीकरण मत करना मित्रों, ये मेरा आपसे निवेदन है। और आपको किसी भी प्रकार की तांत्रिक या ज्योतिषीय समस्या हो तो आप मेरे को कॉल करिए। jai mata di. और मित्रों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। namskar mitro.